नमस्कार तो सुब लंबर्दूस में आपका स्वागत देता आज हम बात करेंगे यूरोपन सीट वासे एंग्लो इंडियन सीट दोनों को क्या कमपेटिजन रहता है लायू करके बताएंगे कि क्या कैसे डिफ्रेंट रहता है दोनों के अंदर पूरा पुरूब बताएंगे स सबसे पहले देखिए यह यूरोपन सीट है एक डम प्लैन सीट है और यह एंग्लो इंडियन सीट है जिसमें यह ऐसा कुछ बना हुआ है इसके बारे में हम बात में बात करेंगे दोनों को कमपेटिजन है कि डिजाइन दोनों की लगबख सेम आती है केवल जो यह उपर का ह हिस्सा है यह थोड़ा डिफरेंट आता है बाकी पीचे का इससे मता है है जिस आप देख पा रहे हो यह इसमें ऐसा है जो डारेक्ट मुर्गे में लग जाता इस में भी हिसा-क रिक लग जाता है ठीक है तो यह गम्प्लेटली सा आताती है लेकिन इनका फरत है यूरोपन म पर आप जैसे इंडियन सीट होती ना इंडियन सीट इस पर आगर आप बैड़ते हो ना इस परकार आप इस पर भी उपर बैड़ के आप पोटी कर सकते हो मैं इसका रिजन के इंडियन सीट बनाने का यही है कि लोगों को क्या इस टाइप से नहीं आती है बिल्कुल बैट के तो इंडियन टाइप के साफ से यह सीट बनाई वी है जो काफी बेस्ट लगा मुझे क्योंकि यार कहीं लोगों को नहीं आती तो नहीं आती उसके लिए बैठने पे भी काफी कमपड रहती है क्योंकि काफी वाइड आती है इस पर बैठने पे आपको सिर्फ दो इंची का स्पैस मिलता है जिससे बौट प्रोब्लम आती है बैठने में और इसपर आप आसानी से बैठ सकते हो ठीके यह है मैं कम्पेरिजिन और बाकी प्राइजिंग की बात करें तो इसकी प्राइजिंग कम आती है इसकी प्राइजिंग ज़्यादा आती है क्योंकि इसमें 2-in-1 का मिक्षेर है और ये सिंगल है बाकी इसकी प्राइजिंग आपको 500 रुपे से 1000 रुपे एक्स्टा डेक्टिंग को मिलेगी इसके अको एक कमेंट करें तो आप भी कमेंट करें उसका वीडियो मनाए जाएगा ठीक यह कंपरिजन होता दोणों सीटों में वीडियो कैसे लगा अच्छे लगो लाइक करें शेर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें